गंगा की बार से जन्पत संभल के गाउं रगुपूर पुक्ता में बार का पानी पहुचा गंगा की बार से सैगडो बीगा फसल भी जल मगनो हो गई है हरिद्वार से गंगा में छोड़ा गया पानी संभल के गाउं तक पहुच गया है गंगा बेराज पर अब तक सबसे जादा 2,28,000 क्यूसेक पानी रिकॉर्ड किया गया है जिला दिकारी ने जिला इस तरिया अधिकारियों के साथ किया दौरा नरोरा बेराज से पास हो रहे हरिद्वार के सबा 3,000,000 क्यूसेक पानी के बाद संबल जिले के गाउं रभुपुर पुक्ता के नाले में बाड का पानी गुज गया है बाड का पानी गाउं के गली गली आरों में पहुशने का अंदाजा लगाया जा रहा है उदर उफनाई गंगा से इस गाउं की सैक्डो भीगा फसल और जमीन जल मगन हो गई है तेज रफतार से पानी गाउं के जंगल में आ रहा है बाड का पानी बाड के आशंगा को देखते हुए संबल के जिला अधिकारी अधिनाश किष्ण सिंग ने जनपद सरी अधिकारी के साथ उन इला दो दिन पहले उत्रांचल में करीब सवातीन लाग क्विसक पानी जो है छोड़ा गया था जिसके कारण जो डाउन स्ट्रीम है उन जनपदों में गंगा नदी में बाड की इस्तिती बन गई थी और अचानक से जलस्तर बढ़ गया था अभी अपने यहां भी जो इसमें संभल जल्पत के जुनावी बलाग के हम लो रगुपुर फुक्ता गाउं में आये हैं ये पहले से भी बाड छेतर में से प्रभावित होने वाले गाउं में शामिल रहा है और अभी जो गंगा का जलस्तर बढ़ा है उसके कारण जो है हम देख रहे हैं कि इस गाउं के भी जो खास करके खेत है जो फसले लगी हुई है उनमें थोड़ा पानी आ गया गंगा नदी का परंतो अभी जो गाउं की मुख्याबादी है उसमें पानी नहीं आया है लेकिन हम सभी लोग जो है जनपत के सारे अधिकारियों के साथ हम लो जिस गाउं में विजिट कर रहा है बलकि इसके पहले भी हम लोग हुने सम्मादीत अधिकारीयों ने गाउं में विजिट किया था और गाउं वालों को भी 埃लट किया गया है इसके अलावा भी जो सबही पुष्थी गाउं है जो बाढ़ा से प्रभावित होने की जहां स से दूसरे सुरक्षी तस्तान पर जो आसरे इस्तिर बना है और शेल्टर के रुप में काम आता है जो बिद्याले उनमें अपने को सिफ्ट करेंगे और अपने पश्यों को भी ले जाएंगे जो कोई असुधा नो हो उनको और उनके पश्यों को यहां से विस्थाबित करने में जहां पर सिल्टर बनाये वहाँ पर उनको एक सुविधा जनक शेल्टर मिल सके